हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे YouTube channel maths with jay singh में बहुत बहुत स्वागत है। भाई हम सॉल्व कर रहे थे upsi के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, ठीक है। पहली वीडियो, अ, 2011 वाला जो पेपर हुआ था उस पर था। सेकंड वीडियो था वो, वो, अ, इसी डेट पे है 12 दिसंबर 2017, लेकिन फर्स्ट शिफ्ट का था। ये थर्ड वीडियो है, थर्ड नंबर का वीडियो, ये जो है सेकंड पेपर है 12 दिसंबर 2017 को जो सेकेंड शिफ्ट में एग्जाम हुआ था उसका, ठीक है। चलो इसको सॉल्व करते हैं। देखो ये वाला भी पेपर बहुत ही शानदार था और इसको एकदम आसानी से हम सॉल्व करेंगे। आप जितने भी बच्चे देख रहे हो maths को सीखने की कोशिश करिए, ठीक है। चलो तो देखते हैं इसको, ध्यान से आप लोग पढ़ लीजिएगा। मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ एक साइड, ठीक है। कुछ दिया हुआ नहीं है, ये है 1991 का डाटा दिया है, ये 1992 का डाटा दिया हुआ है, ठीक है। और इसमें कुल व्यय कितने, 2 लाख और इसमें 2.5 लाख, ठीक है। उसके बाद बंटवारा किया गया है। 121 नंबर क्वेश्चन है, क्या 121 नंबर क्वेश्चन है। देखो 121 नंबर क्वेश्चन को देख के मतलब, अ, पता चल रहा है कि हमें इसका यूज नहीं है फिलहाल, ठीक है। वह दो कौन से क्षेत्र हैं जहां ग्रामीण विकास और अन्य क्षेत्रों के आवंटन बराबर हैं, जिनका योगफल 25% से अधिक है लेकिन वर्ष में कुल आवंटन से 50% कम है, ठीक है। ऐसा इसमें आप लोग, अ, 121 नंबर है ये क्वेश्चन, ये अपने से करने की कोशिश करिए और इसको ग्राफ में खोज के और इसका आंसर कमेंट में करिएगा, ठीक है। मैं लास्ट में इसका आंसर बता दूंगा, ठीक है। अभी इसको कमेंट में करिए। वह दो कौन से क्षेत्र हैं जहां ग्रामीण विकास, ग्रामीण विकास का मतलब इसमें देखा जाए तो 30 है और इसके लिए देखा जाए तो 50 है। तो जब ये वाला स्टेटमेंट पढ़ेंगे तो एक बार इसके लिए भी ट्रू होना चाहिए, एक बार इसके लिए भी ट्रू होना चाहिए, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, इसका आप लोग आंसर कमेंट में करिएगा। इजी सा क्वेश्चन है, केवल देख के बताना था। 122 नंबर का क्वेश्चन इसमें क्या कह रहा है कि पिछले साल की तुलना में आवंटन में अधिकतम प्रतिशत वृद्धि दर्ज करने वाला क्षेत्र के लिए 2 वर्षों के लिए परिव्यय के बीच कितना अंतर होगा। पिछले साल की तुलना में आवंटन में अधिकतम प्रतिशत वृद्धि दर्ज करने वाले क्षेत्र कौन सा है, ठीक है ना, ये बताना होगा आपको। तो जरा इ-, इसको भी आपको देख के ही बताना पड़ेगा। तो इसमें देखिएगा सबसे ज्यादा वृद्धि दर किसमें हुआ है, अच्छा, हम एक एक का देख लेते हैं। कृषि में देख लेते हैं, ये इसमें कमी हुई है, ये आंसर होगा नहीं। औद्योगिक में देख लेते हैं पंद्रह से दस, इसमें भी कमी हुई है, ये भी नहीं होगा। चिकित्सा में दस से पंद्रह हुआ है, दस से पंद्रह का मतलब कितना होगा? दस से पंद्रह का मतलब कितना होगा? चिकित्सा, ठीक है ठीक है, दस से पंद्रह का मतलब पचास परसेंट, ठीक है। शिक्षा में क्या हुआ है? शिक्षा में कमी हुई, ये भी आंसर नहीं होगा। ग्रामीण विकास तीस से पचास हुआ है, ठीक है ना, इसमें कितना हुआ था? पचास परसेंट की वृद्धि। और ग्रामीण विकास का देख लेते हैं, ग्रामीण विकास का अगर हम वृद्धि प्रतिशत निकालेंगे तो आएगा बीस बटे में तीस, ठीक है ना, दो बटे तीन यानी कि sixty six point six seven, ठीक है। तो हमें चेक किससे करना है, हमें यहाँ से ये पता चल रहा है कि हमें ग्रामीण विकास दर का, ग्रामीण विकास का हमें चेक करना है, ठीक है। दो लाख का तीस प्रतिशत कितना आएगा? इसमें दो लाख का आप तीस प्रतिशत निकालोगे तो साठ हजार आएगा, ठीक है ना, साठ हजार। साठ हजार से ये कितना बढ़ गया है? ढाई लाख का पचास परसेंट निकालोगे एक सौ पच्चीस, यानी कि एक लाख पच्चीस हजार आएगा, ठीक है। वृद्धि कितने की हुई है? पैंसठ हजार की वृद्धि हुई है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। हमें पहले ये बताना था कि किस कैटेगरी में सबसे ज़्यादा इंक्रीमेंट हुआ है, बढ़ा हुआ है, ठीक है ना, वो हमने चेक किया। उसके बाद कितने की वृद्धि हुई है वो भी बताना, ठीक है। अगला क्वेश्चन, इसमें थर्ड नंबर वाला जो क्वेश्चन है वो क्या है कि उन्नीस सौ बानवे में कृषि और चिकित्सा, ये और ये में टोटल, और उन्नीस सौ इक्यानवे में औद्योगिक और चिकित्सा, इसका टोटल जो कितना प्रतिशत अधिक था, ये जो बाद वाला है वो कितना प्रतिशत अधिक था, सॉरी ये पहले वाला जो है ये बाद वाले की तुलना में कितना प्रतिशत अधिक था, ये हमें बताना है, ठीक है। चलो तो हम निकालने की कोशिश करते हैं। देखो आ, मैंने बोला था डबल डीआई, जहाँ भी एक बार पढ़ाई हुई थी, एक बार डीआई वाले मेरे वीडियो में देखना है कि डीआई मैंने जब भी पढ़ाई हुई थी तो मैंने डीआई को सॉल्व करना ऐसे बताया हुआ था। देखो इसको अगर हम पचास हज़ार से कटा दे तो पाँच बार में कट जाएगा, और इसको अगर हम पचास हज़ार से कटा दे तो चार बार में कट जाएगा। मतलब पहले और दूसरे गोले में चार रेशियो पाँच आ रहा है। पहले गोले का जो भी पूछेगा उसमें चार का मल्टीप्लाई, दूसरे गोले का जो भी पूछेगा उसमें पाँच का मल्टीप्लाई हम करेंगे, ठीक है। कह रहा है कि उन्नीस सौ बानवे में कृषि और चिकित्सा, कृषि और चिकित्सा कितना हो रहा है, कृषि और चिकित्सा कितना हो रहा है भाई यहाँ पे, एक सेकेंड एक सेकेंड, कृषि और चिकित्सा मिलके कितना हो रहा है? तीस प्रतिशत। तो तीस का पांच में गुणा करेंगे तो डेढ़ सौ आएगा, ठीक है ना। इसकी वैल्यू कितनी आ रही है? डेढ़ सौ आ रही है, ठीक है। अब इस उन्नीस सौ इक्यानवे में औद्योगिक और चिकित्सा, औद्योगिक और चिकित्सा कितना है? पच्चीस। पच्चीस का गुणा चार में करेंगे तो इसका आंसर कितना आ रहा है? सौ, ठीक है। तो ये पहला वाला दूसरे वाले से कितना अधिक है ये बता दो जरा। पचास प्रतिशत दिख रहा है, सौ से डेढ़ सौ कितना अधिक है? पचास, ठीक है। तो इसका आंसर ये ऐसे पचास हो गया। जब भी हमसे परसेंटेज पूछता है तो हम इसी चार और पांच का यूज करते हैं कटाने के बाद, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ये देखना बढ़िया क्वेश्चन है। श्रेया एक काम को एक दिन और छह घंटे में पूरा करती है, ठीक है ना। श्रेया एक काम को एक दिन और छह घंटे में पूरा करती है, तो ये एक दिन और छह घंटे का मतलब कितना होगा भाई? एक दिन छह घंटे का मतलब होता है तीस घंटे। तो श्रेया के बारे में बात करें तो ये किसी काम को तीस घंटे में करती है, और जो श्री है वो कितना में करता है? दो दिन और बारह घंटे, यानी कि साठ घंटे में काम करता है। एलसीएम इसका साठ आएगा, इसकी इफिशियंसी दो और इसकी इफिशियंसी एक, दोनों मिलके अगर काम करें तो कितना समय लगेगा? साठ बटे में तीन, यानी कि बीस घंटे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, zero point two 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 को एक भिन्नांक के रूप में व्यक्त कीजिए। इसका आंसर होता है कि जो रिपीट कर रहा है वो बटे में जितने अंक रिपीट कर रहा है उतने बार नौ, ठीक है। इसका बेसिक भी होता है कि हम इसको x इक्वल टू मान लेते हैं, x equal to zero point two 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 dot dot dot. दस जो रिपीट कर रहा है उसको डेसिमल से पहले लाते हैं, उसके लिए दस का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, दस एक्स बराबर दो दशमलव दो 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 डॉट डॉट। सेकेंड इक्वेशन में से फर्स्ट इक्वेशन को अगर हम माइनस करेंगे तो nine x is equal to two आएगा, डेसिमल के बाद वाला कट जाएगा, x is equal to two by nine, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, एक निश्चित राशि साधारण ब्याज पर दो साल में बारह सौ साठ रुपये हो जाती है और पाँच साल में, ठीक है, पाँच साल में ये कितना हो जाती है? पाँच साल में तेरह सौ पचास रुपये। तो यहाँ पे हमें दिख रहा है कि दो साल से पाँच साल यानी कि तीन साल की वृद्धि हुई है। तो तीन साल में जो है ब्याज, साधारण ब्याज कितना मिल रहा है? बारह सौ साठ से तेरह सौ पचास, यानी कि नब्बे रुपये की वृद्धि हुई है, बढ़ोतरी हुई है, ठीक है ना। जब भी बढ़ेगा तो ऐसा ही बढ़ेगा, प्रिंसिपल तो बढ़ेगा नहीं। तो तीन साल में नब्बे, तो एक साल में तीस आएगा, और दो साल का अगर हम यहाँ से ब्याज निकालें तो साठ आएगा, ठीक है ना। एक बराबर कितना आएगा? तीस, तो दो साल का साठ, ठीक है। मतलब इसमें साठ रुपए ब्याज है, तो प्रिंसिपल कितना हो जाएगा? बारह सौ, ठीक है।
ठीक है, बारह सौ। तो अब इसमें हमें क्या करना है कि रेट परसेंटेज निकालना है, ठीक है। तो रेट परसेंटेज क्या होता है, तीस रुपये ब्याज मिल रहा है बारह सौ रुपये पर एक साल में, गुणे सौ होता है। दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, तीन से ये दस बार में कटेगा, छः से कटा लेते हैं, छः से ये पाँच बार में, छः से ये दो बार में, पाँच बटे दो का मतलब होगा ढाई परसेंट ब्याज। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एक्स और वाई दो दोस्त हैं, एक दूसरे से 500 किलोमीटर की दूरी पर हैं। एक्स अपनी कार से बी की ओर 60 की स्पीड से जाता है, वाई अपनी बाइक लेता है और 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ए की तरफ जाता है। अगर एक्स ने सुबह 9 बजे और वाई ने एक घंटे बाद यानी 10 बजे शुरू किया तो वे किस समय एक दूसरे से मिलते हैं। एकदम साधारण सा क्वेश्चन है ये, ठीक है ना। ये हम बना लेते हैं, इसके बीच की दूरी कितनी है, 500 किलोमीटर, ठीक है। एक्स अपनी कार से बी की ओर, यानी कि यहाँ पर ए है, ये बी है, एक्स इधर चल रहा है 60 की स्पीड से और वाई किधर जा रहा है, इधर आ रहा है, कितने की स्पीड से, 50 की स्पीड से। एक्स ने 9 बजे चलना शुरू किया और वाई 10 बजे, तो पहले इनका समय बराबर करते हैं। 10 बजे ये कितना दूर चलेगा, 60 किलोमीटर। अभी इसको चलने के लिए बच कितना गया, ये टोटल 500 था, 60 किलोमीटर चल लिया तो 440 बचा है। कितने बजे से, 10 बजे से। इसके भी घड़ी में 10 बज रहा है और इसके भी घड़ी में 10 बज रहा है। अब दोनों चलना स्टार्ट करेंगे तो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं, तो इनकी स्पीड जुड़ जाएगी। तो 60 और 50 कितनी हो जाएगी, 110। 110 किलोमीटर पर आवर इनकी स्पीड है, 440 किलोमीटर जाना है तो 4 घंटे लगेंगे। कब से, 10 बजे से। तो 10 बजे से 4 घंटे यानी कि दोपहर के 2 बजे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि x upon y plus z minus x बराबर y upon z plus x minus y बराबर z upon x plus y minus z बराबर आर हो तो आर का डेफिनेटली मान क्या होगा, डेफिनेटली वैल्यू कौन सी होगी इसमें से, ये पूछ रहा है, ठीक है। ये जो लिखा हुआ है उसको हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं क्या, इस तरह से, ये वही लिखा हुआ है जो लिखा था उसको मैंने इस तरह से लिख दिया हुआ है, ठीक है ना। तो हम यहाँ से इससे और इससे x की वैल्यू निकालेंगे तो x बराबर ये पहला इक्वेशन आएगा, फिर इससे और इससे हम कुछ नहीं कर रहे हैं, दूसरा और चौथा रिलेशन ले रहे हैं, तो y बराबर हो जाएगा r into z plus x minus y, ठीक है। तो ये दूसरा इक्वेशन, ऐसे तीसरा इक्वेशन आएगा, तीनों इक्वेशन को जोड़ देंगे तो लेफ्ट हैंड साइड में x plus y plus z आएगा और राइट हैंड साइड में एक बार x कटेगा, एक बार y कटेगा, एक बार z कटेगा, r common है, ठीक है, एक बार x बचेगा, एक बार y बचेगा और एक बार z बचेगा। तो x y z, x y z से एक बार में कट गए, यानी कि r is equal to one. ठीक है, तो r is equal to one ही हो सकता है, इसका बी वाला ऑप्शन सही है। ठीक है, अदरवाइज आप x बराबर y बराबर z बराबर दो लेके चेक कर सकते थे। ठीक है, ये भी काम कर सकते थे। जब एक संख्या को आठ से विभाजित किया जाता है तो शेषफल तीन आता है, उसी संख्या को दो से विभाजित किया जाएगा तो शेषफल क्या होगा, इसका तो आप डायरेक्टली आंसर मान मार दोगे। ये जो पहले शेष आया रहता है ना, उसी में फिर से भाग दे लेते हैं, तो तीन में दो से भाग दे लेंगे, एक बार भाग जाएगी और एक शेष बचेगा। अगला क्वेश्चन ये है, इसको ध्यान से पढ़ लीजिए। चलो तो इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। कह रहा है कि एक तीरंदाज सटीकता के एक निश्चित प्रतिशत पर लक्ष्य भेज सकता है। अगर तूफानी मौसम हो तो उसकी सटीकता बीस प्रतिशत कम हो जाती है। फिर कह रहा है कि अगर वह तूफान में इतना शॉट मारता है तीन सौ पचास में से एक सौ छियानवे, और याद रखना ये जो है उसकी एक्चुअल शॉट का अस्सी प्रतिशत है, क्योंकि बीस प्रतिशत कम हो गया, तूफानी में बीस प्रतिशत घट जाता है और वो तूफान में ही ये मार रहा है। ठीक है, यानी कि ये एक्चुअल का अस्सी प्रतिशत है। ठीक है ना। अच्छा, तो सामान्य परिस्थिति में ढाई सौ में वो कितना लक्ष्य भेज सकता है, तो हमें सामान्य परिस्थिति में उसकी मारक क्षमता का प्रतिशत निकालना होगा। ठीक है ना। तो अगर हम बात करें कि तूफान में उसका जो है मारक क्षमता कितनी है, कितने प्रतिशत है, एक सौ छियानवे बटे तीन सौ पचास करोगे आप और गुणे सौ, ठीक है ना, पचास से कटेगा दो बार में, पचास से कटेगा सात बार में, सात से ये कटेगा, आ, सात से कटाओगे आप तो ये कट जाएगा सात से दो बार में, चौदह पाँच सात आठ छप्पन, और ये आएगा छप्पन प्रतिशत। ठीक है, तूफान में उसका छप्पन प्रतिशत है, और ये जो छप्पन है ना, एक्चुअल हम उसका मान लेते हैं एक्स है, एक्चुअल, एक्चुअल में उसका हमने मान लिया कि एक्स है, तो एक्स का अस्सी प्रतिशत छप्पन के बराबर है, यानी कि एक्चुअल उसकी मारक क्षमता सत्तर आएगी। ठीक है ना, आठ से ये सात बार में कटेगा, दस का मल्टीप्लाई होगा, यानी कि उसकी एक्चुअल मारक क्षमता, मारक क्षमता सत्तर है। तो वो दो सौ पचास में से कितना लक्ष्य भेजेगा, भेदेगा सत्तर प्रतिशत। ठीक है ना, दो जीरो कट जाएगा, पच्चीस सात एक सौ पचहत्तर, इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, y की वैल्यू ये दिया है तो आप वन बटे y की वैल्यू निकाल सकते हो क्या, ठीक है ना, वन बटे y की वैल्यू आएगी तीन माइनस दो करड़ी में दो, ठीक है, इसकी संयुग्मी होगी क्योंकि ये नौ हो रहा है और इसका स्क्वायर करेंगे तो दो दूना चार दूना आठ हो रहा है। ठीक है, चलो तो हमें ये निकालना है y square minus one by y square, इसका मतलब क्या है वन बाई वाई स्क्वायर। तो क्या आप बता सकते हो कि y plus one by y और y minus one by y, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, ए प्लस बी और a minus b, a square minus b square आएगा, ठीक है, क्लियर है। इतना ही आने वाला है ब्रैकेट में। तो हम एक बार क्या करते हैं कि y plus one by y की वैल्यू निकालते हैं। तो y plus one by y की वैल्यू क्या है, इसका और इसका हमें जोड़ना है, जोड़ेंगे तो माइनस वाला कट जाएगा, छः आएगा, ठीक है। y minus one by y की वैल्यू निकालेंगे तो घटाएंगे तो क्या आएगा, दो कड़ी में दो और दो कड़ी में दो, ये जुड़ जाएगा, फोर रूट टू आएगा, ठीक है। फिर क्या करना था हमें, इसका मल्टीप्लाई करना था। इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो छः चौक चौबीस, करड़ी में दो आएगा, ठीक है ना। इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, चौबीस रूट टू, ठीक है। चलो हम इसको यहाँ पे लिख दिए, ठीक है। इसका अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो y square minus one by y square आएगा। लेकिन आप देख रहे हो कि इसके बाहर रूट टू लगाया, यानी कि रूट टू से दोनों साइड मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा अड़तालीस। इतना सा बस काम करना था। अगला क्वेश्चन, इसको तो मैं बताऊंगा भी नहीं, ऐसे ही देख के मार सकते हो, ठीक है। क्या यहाँ पे पावर चार रखना पड़ेगा, तो तीन के पावर चार रखोगे तो इक्यासी हो जाएगा, यानी कि x की वैल्यू चार है, तो चार के पावर चार, x के पावर x की वैल्यू निकालनी है, तो चार के पावर चार का मतलब होता है दो सौ छप्पन। तीन घंटियाँ इतने इतने सेकेंड में बजती है, ये सेकेंड में दिया हुआ है, तो मैं बोलता हूँ कि घंटी वाले क्वेश्चन, सर्कुलर ट्रैक वाले क्वेश्चन, ये सब जो होते हैं एलसीएम इसका निकाला जाता है। एलसीएम अगर आप इसका देखोगे तो एक सौ अस्सी सेकेंड आएगा, जिसे बोल सकते हो तीन मिनट, ठीक है। एक बजे अगर बज रही है तो दोबारा जो है तीन मिनट बाद बजेंगी, यानी कि एक बज के तीन मिनट पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इसका बहुलक बासठ है, तो x के स्थान पे क्या आएगा। देखो इसका या तो आंसर ये होता है, ठीक है, या तो जो बोल रहे हैं वही होता है बासठ। तो ये वाले पे कम चांस होते हैं, बासठ ही इसका आंसर होता है, अदरवाइज हम देख भी लेते हैं, ठीक है। इक्कीस बहुलक होगा नहीं, बाईस से मतलब ही नहीं है, दो सौ तेरह से मतलब ही नहीं है, ठीक है। साठ कितने बार आ रहा है, तीन बार, पांच बार, पांच बार, ये भी पांच बार है, ये भी पांच बार है, तो बराबर होगा तो बहुलक नहीं होगा, यानी कि x के जगह पे अगर एक बार और बासठ आ जाए तो ये जो बासठ है वो छह बार हो जाएगा। इसकी संख्या कितनी है, पांच बार, ठीक है। अगर यहाँ पे अगर हम बासठ लिख लेते हैं x के जगह पे तो ये छह बार हो जाएगा, तो यही बहुलक होगा, जो कि क्वेश्चन में कहा हुआ बात सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, आनंद और रवि एक काम को बारह दिन में कर सकते हैं, रवि और चिन्मय उसी काम को सोलह दिन में कर सकते हैं, जबकि चिन्मय और आनंद उसी काम को अड़तालीस दिन में पूरा कर सकते हैं। रवि अकेले उस काम को कितने दिन में पूरा कर सकता है, इस क्वेश्चन को मैं बहुत बार करा चुका हूँ, ठीक है। आप टाइम एंड वर्क वाले लेक्चर में देख सकते हो, ठीक है। आप प्लेलिस्ट में जाओगे, प्लेलिस्ट बनी हुई है मेरी चैप्टर वाइज, आनंद और रवि, किसी काम को बारह दिन में कर सकते हैं, ठीक है। रवि और चिन्मय, आप भी लगाओ मैं भी लगा रहा हूँ साथ साथ, ठीक है। कितने दिन में कर सकते हैं? सोलह दिन में। चिन्मय और आनंद अड़तालीस दिन में पूरा कर सकते हैं, ठीक है। इसका एलसीएम आप देख सकते हो कि एलसीएम अड़तालीस होगा। यहाँ पे कितना आएगा? चार, इसका कितना आएगा? तीन, और इसका कितना आएगा? क्षमता एक, ठीक है। चलो इसको अगर हम जोड़ते हैं तो दो बार ए आएगा, दो बार आर आएगा और दो बार सी आएगा, ठीक है। इसको जोड़ेंगे तो चार तीन सात एक आठ आ रहा है, ठीक है। यानी ए, इसको कटा लेते हैं, A plus R plus C की वैल्यू कितनी आ रही है? क्षमता की बात करें तो कितनी आ रही है? चार, ठीक है ना। दो से कटा है तो चार आ रहा है। ए आर सी, इसका क्षमता कितना आ रहा है? चार। हमें रवि का निकालना है तो ए और सी को हटाना पड़ेगा। यहाँ पे देखो ए और सी की क्षमता कितनी दी हुई है? एक, ठीक है ना। इसका मतलब कितना है? एक, तो रवि की क्षमता कितनी हो गई? तीन, ठीक है। तो इसका अगर आप समय निकालोगे तो कुल वर्क अड़तालीस बटे में जिसका निकालना है उसकी क्षमता अड़तालीस बटे तीन यानी कि सोलह। अगला क्वेश्चन, ये एकदम शानदार क्वेश्चन है, इसे आप तो लगाओगे ही, ठीक है। चलो ये लिखा है 201, 202, 203, 204, 205, ऐसे करते करते 260 तक विदाउट कॉमा लिखा हुआ है, ठीक है। अगर इसे 9 से विभाजित किया जाए तो शेष क्या आएगा? आप इसे लगा के बताओ जल्दी से। 201, 202, 203, 204 ऐसे लिखा हुआ है 260 तक, ठीक है। भाई इसमें होता क्या है, हम अंकों को जोड़ते हैं। 9 से डिविजिबिलिटी में हम क्या करते हैं, अंकों को जोड़ते हैं। ये क्या लिखा हुआ है? 201, 202, 203, ठीक है ना। ऐसे ही करते करते ये आगे बढ़ेगा, 209 पर आएगा, फिर 210 पे आएगा, एक सेकेंड, फिर 211 पे आएगा, 212 पे आएगा, ठीक है। ऐसे ही करते करते 260 पर जाएगा। मैं इसको सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ। मैं ये यहाँ पे जितने भी अंक लिखे हुए हैं सबको जोड़ना है, ठीक है ना। जोड़ करके 9 से भाग देनी होती है, जो शेष आता है वही इसका शेषफल होता है, ठीक है ना। जैसे मैं पूछ लूँ तिरालीस में 9 से भाग दे तो शेष क्या होगा, आप इसको जोड़ लो, चार तीन सात, सात शेष बचेगा, ठीक है। ऐसे इसको 9 की डिविजिबिलिटी में किया जाता है। मैंने सिंप्लीफिकेशन में पढ़ाया भी हुआ है। चलो इसको देखते हैं, सबको जोड़ना है। एक बात बताओ कि यहाँ पे दो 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 साठ बार आएगा, ठीक है, तो उसका योग कितना होगा? 120। 120 का मतलब क्या होता है? एक प्लस दो, एक प्लस दो का मतलब तीन, ठीक है। पहला अंक हमने जोड़ लिया, ठीक है। अब हमारे पास क्या है, एक आएगा, दो आएगा, तीन आएगा, चार पाँच छः सात आठ नौ आएगा, दस आएगा, ग्यारह आएगा, बारह आएगा, ऐसे करते करते साठ आएगा, यानी कि एक दो तीन ऐसे करते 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 साठ आएगा। इसके अंकों का, इसका पूरा योग कितना होगा?
मैं पूरे योग की ही बात कर लेता हूँ, ठीक है, इस डिजिट हम छोड़ो, पूरा योग कितना आएगा, एक से लेकर साठ तक पूरा जोड़ोगे तो कितना आएगा, साठ गुणते इकसठ बटे में दो होता है ना, ठीक है, यानी कि तीस गुणे इकसठ, इसको कटाओगे तीस, तो तीस को कटाओगे तो जीरो आएगा, तीन आएगा और अट्ठारह, अट्ठारह सौ तीस और एक सौ बीस आ जाएगा टोटल अगर जोड़ोगे तो उन्नीस सौ पचास, ठीक है। उन्नीस सौ को, उन्नीस सौ पचास को अगर नौ से भाग दिया जाए तो शेष कितना आएगा, छः, ठीक है ना। नौ की डिविजिबिलिटी में देख लो, ऊपर वाले के जोड़ लो, नौ एक दस पाँच पंद्रह, पंद्रह मतलब कितना होता है एक पाँच, एक पाँच का मतलब कितना होता है छः, ठीक है। नौ की डिविजिबिलिटी ये होती है। दो समरूप त्रिभुज है, पहले त्रिभुज की भुजाएँ दो तीन चार हैं, दूसरे त्रिभुज का परिमाप इक्यासी है, तो दूसरे त्रिभुज की समरूप भुजाएँ ज्ञात करो, ठीक है। चलो पहले त्रिभुज देखो, दो त्रिभुज अगर समरूप हैं तो उसमें रेशियो चलता है भुजाओं में, ठीक है ना। इसका दो तीन चार दिया हुआ है, यानी कि परिमाप कितना है चार तीन सात दो नौ, और इसका परिमाप कितना है इक्यासी, यानी कि ये वाला नौ गुना है, ये वाला कितना है नौ गुना, तो नौ गुना कर लो अट्ठारह सत्ताईस और छत्तीस, ये वाला ऑप्शन है। प्रत्येक दिन जन्म लेने वालों की संख्या समान मानते हुए ये मान लेना है कि रोज जो है इक्वल नंबर में बर्थ हो रहा है। जनसंख्या का प्रतिशत बताना है किस दिन, जन्मदिन अधिवर्ष में फरवरी के अंतिम दिन आता है, ठीक है ना, उस उतने लोगों का जन्मदिन का प्रतिशत बताना है जिसका जन्मदिन फरवरी के अंतिम तारीख को आता है, यानी कि उनतीस फरवरी को आता है, ठीक है। तो उनतीस फरवरी कितने बार पड़ती है, एक बार। टोटल दिन कितने हैं तीन सौ छाछठ, और प्रतिशत निकालना है तो सौ से गुणा कर लो, ठीक है, तो ये आएगा सौ बटे तीन सौ छाछठ। इसको अगर आप डिवाइड करोगे तो ये आंसर होगा, ठीक है। आप इसको जनरली डिवाइड कर सकते हो। लीप ईयर है इसलिए यहाँ पे तीन सौ छाछठ लिखा गया है, ठीक है। पैंसठ लोगों के एक समूह में चालीस लोगों को क्रिकेट, चालीस लोगों को केवल क्रिकेट पसंद है, ठीक है, और दस लोगों को क्रिकेट और टेनिस पसंद है, दो, दोनों लोगों को। अच्छा ऐसा दिया हुआ है, यानी कि ये वेन डायग्राम का क्वेश्चन है, वेन डायग्राम क्वेश्चन है, तो चलो हम बनाने की कोशिश करते हैं। टोटल पैंसठ लोग हैं, यहाँ पे हम बना लेते हैं एक तरफ क्रिकेट एक तरफ टेनिस। कह रहे चालीस लोग केवल क्रिकेट, यानी कि केवल ओनली वाला वर्ड यहाँ पे लिखा जाता है। दस लोगों को क्रिकेट और टेनिस दोनों पसंद है, ये बीच में लिखा जाएगा, ठीक है। समूह में हर कोई दो में से कम से कम एक खेल पसंद करता है, यानी कि बच कितने गए चालीस दस पचास, पंद्रह लोग और बच गए, वो पंद्रह लोग यहाँ पे आएँगे। कितने लोग टेनिस पसंद करते होंगे? भाई टेनिस वाले गोले में आप देख लो पच्चीस आ रहा है कि नहीं आ रहा है, पच्चीस आ रहा है, वो आंसर सही है। अगला क्वेश्चन, इसको आप लोग लगाइए, ठीक है, ये अच्छा क्वेश्चन है। अमीन बादशाह और चीज़, क्या नाम है, अमीन बादशाह और चीज़। एक काम को नब्बे चालीस बारह दिन में कर सकते हैं, लेकिन वे तय करते हैं कि एक दिन में एक ही लोग काम करेंगे। बहुत तो गजब के लोग हैं ये, एक दिन में एक ही, मतलब वहाँ पर भी कोरोना का असर लग रहा है, एक दिन में एक ही स्टाफ जाएगा, ठीक है। और अपने पारिश्रमिक के रूप में दो सौ चालीस रुपये प्राप्त करते हैं, ठीक है। टोटल मिलके उन्हें सबको मिला करके दो सौ चालीस रुपये मिल रहा है। प्रत्येक व्यक्ति को मिलने वाली राशि ज्ञात कीजिए। भाई अगर इनका टाइमिंग अलग-अलग है, अलग-अलग दिन काम करते हैं, तो इनको किए गए काम के रेशियो पर पैसा बंटवारा होगा। सब लोग अगर बराबर दिन काम करते तो इनकी इफिशियंसी पे बांट दिया जाता। तो हम पहले निकालेंगे कि कौन-कौन कितना काम कर रहा है, उसके बाद हम इसको बांटेंगे, ठीक है। तब तक आप लगाइए। चलो इसको हम ही सॉल्व कर लेते हैं। अमीन बादशाह और चीज़ एक काम को नब्बे चालीस और बारह दिन में कर सकते हैं, ठीक है ना। ये अमीन है, एक सेकेंड, अमीन बादशाह और चीज़ एक काम को नब्बे चालीस और बारह दिन में कर सकते हैं। इसका एलसीएम जो होगा तीन सौ साठ होगा और ये कटाएगा चार बार में, नौ बार में, और ये यहाँ से ये कटेगा बारह तीन छत्तीस, तीस बार में। तो इनकी क्षमता ये आ गई। तो पहले हम ये ज्ञात कर लेना कि इन्होंने कितने कितने काम किए हैं। उसको ज्ञात करने के लिए हम पहले ये ज्ञात करना होगा कि इन्होंने कितने दिन काम किए हैं, ठीक है ना। एक बात बताना कि टोटल हमारा काम कितना है, तीन सौ साठ, ठीक है ना, तीन सौ साठ। चलो तो इसमें हम क्या करते हैं कि पहले कितने दिन काम करा लें सबको। देखो तीस नौ उनतालीस और चार तिरालीस, तिरालीस है तो आठ दिन काम करा ले क्या, आठ दिन हम इसको काम करा लेते हैं सभी को आठ दिन। तो आठ दिन काम कराएंगे तो बत्तीस हो गया, चार आठ बत्तीस, नौ आठ बहत्तर, एक एक दिन और काम करा लेते हैं। तो ये अगले दिन जाएगा तो चार काम करेगा, अगले दिन जाएगा तो ये नौ काम करेगा। तो टोटल काम कितना हो गया इसका, नौ दिन में आठ चौको बत्तीस और चार छत्तीस, छत्तीस काम हो गया, नौ आठ बहत्तर, नौ इक्यासी, इक्यासी हो गया, तो तीस आठ दो सौ चालीस, तीन काम और बचा है देख लो आप, यानी कि दो सौ तिरालीस काम ये करेगा, ठीक है ना। क्या ये तीन से कट रहा है क्या, तीन से कट रहा है क्या? देखो पैसा का जो बंटवारा होगा इनके किए गए काम के अनुसार होगा, ठीक है। हमने क्या किया कि पहले आठ आठ दिन सबको करा लिया, ठीक है, तो आठ आठ दिन काम करा लिया, तो अभी कुछ काम बचा हुआ था, ठीक है ना, सोलह काम बचा हुआ था उस, तो उसके बाद क्या किया, अगले दिन इसको भेजा, फिर अगले दिन इसको भेजा, तो ये नौ काम किया, और जो बचा हुआ काम है वो ये कर लेगा, तीन कंप्लीट हो गया, दो तीन सौ साठ, इसको इसको आप यहाँ पे जोड़ सकते हो, ये तीन सौ साठ आएगा, ठीक है। तीन सौ साठ काम हो गया तो वो इस रेशियो में बटेगा, तीन से कटा लो बारह बार में, सत्ताईस बार में, और ये इक्यासी बार में कटेगा, ठीक है। पैसा कितना है हमारा, दो सौ चालीस है, ठीक है, और इसको अगर हम जोड़ रहे हैं तो हमारा टोटल रेशियो कितना हो रहा है, बारह सत्ताईस इक्यासी के रेशियो में जो भी ऑप्शन हो वही खोज लो, ठीक है ना। इक्यासी से एक सौ बासठ ही कटेगा, ऑप्शन नंबर पहला या तो तीसरा, ठीक है। सत्ताईस से चौवन कटेगा, चौंसठ नहीं कटेगा, ठीक है ना। तो यहाँ से हम लगा सकते हैं, पहला वाला ऑप्शन आ रहा है, इसको जोड़ लेते हैं, सात दो नौ और एक दस, आठ दो दस और एक ग्यारह, एक बारह, एक सौ बीस, यानी कि हमें डबल करना होगा, यानी कि सबको डबल करना होगा, चौबीस, चौवन और एक सौ बासठ, ये इस रेशियो में बटेगा, ठीक है ना। अगर उनका टाइम अगर अलग अलग है कि तो किए गए काम के रेशियो पर बटेगा। अगला क्वेश्चन ये है आपका कि एक घोल में सिरका और पानी, ठीक है ना, अल्कोहल ही कर लेते हैं, ठीक है ना, चलो हिंदी में लिख देते हैं, इंग्लिश में सिरका है और क्या है, पानी, वाटर, किस रेशियो में, पाँच रेशियो तीन, तो जितना निकालना है उतना ही हमें क्या डालना है, पानी डालना है, ठीक है ना। तो हम इसमें क्या करते हैं कि जितना निकालेंगे उतना ही डालेंगे, तो पहले जितने लीटर था उतने ही लीटर हो जाएगा। तो फिलहाल आपको दिख रहा है कि आठ यूनिट है, और कह रहा है कि बाद में जो है बराबर हो गया, बराबर मतलब एक रेशियो एक, तो अगर ये आठ यूनिट था तो बाद में भी आठ यूनिट होना चाहिए। तो मैंने क्या किया, लास्ट वाली लाइन में चार का गुणा कर दिया, तो इस तरह से ये क्या हो गया, चार गुणे चार, सॉरी चार रेशियो चार, ठीक है। अब अगर पानी को बदला जा रहा है तो हम तुलना जो है, तुलना जो है दूसरे वाले से करते हैं, ठीक है। एक निकाला गया है पाँच में से, तो एक बटे पाँच इसका आंसर होगा। ऐसा मैंने मिक्सर वाले में बहुत सारे क्वेश्चन कराए होंगे, आप वहां से देख सकते हो, ठीक है। ऐसा जब भी कहे कि कितना निकाल, कितना हिस्सा निकाल कर उतना ही पानी डाल दे कि रेशियो फलाना हो जाए, फलाना हो जाए वगैरह हो जाए, ठीक है ना। तो इसमें हम क्या करेंगे कि पहले जितना लीटर था उतने ही हम रेशियो बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद हम कंपेयर किससे करेंगे, जिसको बदला नहीं गया है, ठीक है। यहाँ पे पानी को बदला गया था तो पानी से तुलना नहीं होगी, सिरके से तुलना होगी। अगला क्वेश्चन, तीन अंकों की एक संख्या का चयन करने पर ऐसी एक संख्या का चयन की प्रायिकता कितनी है जो पाँच और नौ के द्वारा विभाज्य हो। तो भाई प्रायिकता निकालने के लिए हम पहले क्या लिखते हैं, फिर कल भी ये क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है ना। प्रायिकता निकालने के लिए हम नीचे क्या लिखते हैं, टोटल जितने कंडीशन बन सकती है वो, और ऊपर जो पूछ रहा है, जिसके बारे में पूछ रहा है। तो भाई यहाँ पे अगर तीन अंकों की संख्या की बात करें, तीन अंकों की संख्याएं 900 होती हैं, चार अंकों की संख्याएं अगर आपसे पूछे तो 9000 होती हैं। जितने अंक का पूछेगा नौ पर उससे एक कम जीरो लगाना, ठीक है ना। जैसे आपसे मैं पूछ दूं कि सात अंक की संख्या क्या हो, कितनी होंगी, तो नौ पर छः जीरो होती हैं, ठीक है ना, ऐसा कुछ आंसर होता है। तो टोटल कितनी संख्याएं होंगी, 900। अब पूछ क्या रहा है, पाँच और नौ से विभाज्य होनी चाहिए, यानी कि 45 से कटना चाहिए। 45 से पहली संख्या कौन सी कटेगी, 45 गुणे तीन यानी कि 135, ठीक है। और लास्ट वाली संख्या कौन सी कटेगी, 999 से पहले 990 कटेगा 45 से, कितने बार में, 22 बार में, ठीक है ना। तो 45 का टेबल तीन से शुरू करना है और 22 बार पढ़ना है। पैंता-, 135 कटेगा, फिर पैंतालीस सौ को 180 कटेगा, ठीक है ना। पैंतालीस तिहाई कटेगा, पैंतालीस सौ को कटेगा, 45 का 22 बार पढ़ेंगे वो भी कटेगा। तो तीन से लेकर 22 तक कुल कितने होंगे, 20 होंगे। तीन से लेकर 22 तक हमें गिनना है। तो भाई तीन के बाद आता है चार, चार से 22 तक हो गए हमारे 19। तीन से 22 तक आप गिन लो, तीन से 22 तक अगर आपको गिनती करनी है, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये 22 तक कुल कितनी संख्याएं हैं। तो इसमें क्या किया जाता है, अगर इसको सरल भाषा में करना हो तो इधर माइनस दो करेंगे तो एक आ जाएगा, इधर भी माइनस दो करेंगे तो बीस आएगा, यानी कि बीस संख्याएं होती हैं। कुल मिलाकर मेरे कहने का मतलब है कि 45 से कटने वाले 20 संख्याएं होंगी, ठीक है। तो बीस बटे पैंतालीस इसका आंसर होगा। अगर आप इसे कटाओगे 20 से तो एक बटे में पैंतालीस आएगा, ये 45 बार में कट जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, एक नाव की प्रवाह की ओर रफ्तार क्या होगी? प्रवाह की दिशा में बताना है ना, डाउन स्ट्रीम में, जबकि नाव की रफ्तार स्टिल वाटर में 10 मीटर पर सेकेंड है। भाई 10 मीटर पर सेकेंड है स्टिल वाटर में, रुके हुए पानी में, तो डाउन स्ट्रीम में रफ्तार ज़्यादा होगी और ऑप्शन एक ही ज़्यादा दिया हुआ है तो इसको हम हिट कर सकते हैं, ठीक है ना। बाकी डाउन स्ट्रीम में क्या होती है, बोट की अपनी चाल प्लस इसमें कह रहा है कि 20% है, 10 का 20% कितना होगा, दो, तो 10 दो बारह, ये इसका आंसर था। कह रहा है कि मूलों की प्रकृति ज्ञात करो, तो श्रीधराचार्य का फॉर्मूला आप लोग जानते होंगे, ठीक है ना, under root B square minus four A C upon two A. तो जो मूलों की प्रकृति होता है ना, वो ये जो रूट में वैल्यू है B square minus four A C उस पर डिपेंड करता है। तो बी स्क्वायर का मतलब क्या होगा, इसका square minus four A C, four A into C करेंगे तो चार तीन बारह नौ बारह तीन छत्तीस, निगेटिव आ रहा है क्या, निगेटिव आ रहा है क्या, पच्चीस माइनस छत्तीस, यानी कि ये काल्पनिक होगा। अगला क्वेश्चन, दो ट्रेनें एक ही दिशा में क्रमशः 25 और 30 की स्पीड से चलती हैं। पहली ट्रेन जो है मतलब 25 वाली स्पीड ट्रेन जो है एक घंटा पहले निकल पड़ती है। दोनों को यहीं से चलना है। एक ट्रेन एक घंटा पहले चल पड़ी, ठीक है ना, तो वो कितना दूरी कवर करेगी, 25 किलोमीटर। अब दोनों चल रही है, ये भी आगे अब बढ़ेगी और प्रोसीड करेगी और ये यहाँ से प्रोसीड करेगी। तो कुल मिलाकर के जो पीछे वाली ट्रेन है उसे पीछा कितने का करना है, 25 किलोमीटर का, ठीक है ना। तो हमारा डिस्टेंस हो जाता है 25। किस स्पीड से पीछा करेगी, ये 25 से भाग रही है, ये 30 से पीछा कर रही है, यानी कि पीछा करने वाली स्पीड जो है वो 5 है, ठीक है ना। 5 की रिलेटिव स्पीड यहाँ पे बोले तो 5 आ रही है। क्या हो रहा है ये, रिलेटिव स्पीड कितनी आ रही है, 5, ठीक है। तो टाइम कितना लगेगा, टाइम इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपान स्पीड, तो डिस्टेंस अपान स्पीड यहीं पे कर लो ना, 5 बार आ रहा है, 5 घंटे। अगला क्वेश्चन, अगर एक संख्या का 50% दूसरी संख्या के बराबर है तो दोनों का रेशियो क्या होगा, एक्स अपान वाई निकालोगे तो आएगा दो बटे में एक, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, हाँ भाई, पच ढाई लाख रुपए की राशि को 4, 5 और 6% पर पहले, दूसरे और तीसरे वर्ष के लिए दिया जाता है, संयोजित करते हुए, यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज है। तो 3 साल में जमा किया तो 3 वर्षों के अंत में अमाउंट बताना है कि टोटल कितना हो जाएगा, ठीक है ना। तो प्रिंसिपल हमारा कितना है, हम यहाँ पे लिख लेते हैं 25 पे 4 जीरो। पहले साल में 4% है तो इस पर हम 4% लगाएंगे, ठीक है ना। 4% लगाएंगे तो 2 जीरो आएगा, पच्चीस सौ को 100, ठीक है, इतना आएगा। दूसरे साल के लिए रेट कितना है, 5%, तो इस पर भी 5%, इस पर भी 5%, तो पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस हो जाएगा और 2 जीरो, और इस पर पाँच परसेंट, पाँच परसेंट लगाएंगे तो 2 जीरो कटेगा और पाँच, पाँच सौ रुपये। अब 6% लगाना है, अगले साल के लिए 6% है, तो 6% के लिए दो जीरो पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, एक सौ पचास आएगा। इसका 6% छः सौ होगा, ठीक है। इसका 6% एक सौ पच्चीस छक्का, हाँ, छः सौ और डेढ़ सौ, साढ़े सात सौ, ठीक है ना। इसका होगा आपका साढ़े सात सौ और इसका 6% कितना होगा, पाँच छक्का तीस, तीस आएगा, ठीक है ना। ये आपका आ रहा है, तो आप ये पूरे पैसे को जोड़ लेना, देख लेना कितना आ रहा है, ठीक है। चलो यहाँ पे एक और बात हम देख सकते हैं कि लास्ट में तीस रुपये और पचास रुपये यानी कि अस्सी रुपये आ रहे हैं, तो या तो आंसर ये होगा या तो आंसर ये होगा, ठीक है ना। और मोटा मोटी हम जोड़ लें कि दो लाख पचास हज़ार के बाद है दस हज़ार, बारह हज़ार, बाईस हज़ार, बाईस और पंद्रह, सैंतीस हज़ार, यानी कि पचास हज़ार में सैंतीस हज़ार जोड़ेंगे तो लगभग इतना ही आएगा। ऑप्शन नंबर डी ही होने वाला है, ये वाला नहीं होगा, ठीक है। आप वैसे जोड़ लेना। अगला क्वेश्चन है कि ये वाला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर तरुण और अरुण को हटा दिया जाए तो एन लोगों के एक समूह की औसत उम्र बारह वर्ष बढ़ जाती है। दो नए लोग रोहित और मोहित की कुल आयु तरुण और अरुण के बराबर ही है। अगर रोहित और मोहित को एन लोगों के समूह में शामिल कर लिया जाए तो औसत उम्र चार कम हो जाती है, ठीक है। एन ज्ञात करना है इसमें, बढ़िया क्वेश्चन, इसको लगाओ आप। चलो तो मैं इसको सॉल्व करने की फिर कोशिश करता हूँ, आप लोग सॉल्व कर रहे होगे। अरुण तरुण और अगर अरुण और तरुण को हटा दिया जाए तो एन लोगों के एक समूह का औसत बारह बढ़ जाता है। दो नए लोग जो रोहित और मोहित की कुल आयु तरुण और अरुण के बराबर है, अगर रोहित और मोहित को एन लोगों के फिर से एन लोगों के समूह में शामिल कर लिया जाए तो उम्र चार वर्ष कम हो जाती है औसत में। तो एन का मान ज्ञात करना है। भाई ये अरुण और तरुण कोई नहीं है, मतलब अगर किसी संख्या में से एक्स को हटा लिया जाता है, कुछ सम है, एक्स क्या है, कोई सम है, ठीक है ना, अरुण और तरुण का सम, उसको अगर हटा लिया जाता है तो एन माइनस टू लोगों का औसत जो है बारह वर्ष बढ़ जाता है। तो इसी को हम लिखने की कोशिश करते हैं। हमने मान लिया कि औसत कितना था ए, ठीक है ना, बारह वर्ष बढ़ गया तो कितना हो गया ए प्लस बारह। लेकिन औसत कैसे निकाला जाता है, कुल योग। तो भाई योग कौन है, पहले स्टार्टिंग वाली लाइन में, ठीक है, इस वाली लाइन में योग कितना होगा, जैसे हम माने, हमने मान लिया कि एन लोग हैं, एन यहाँ पे दिया हुआ है, औसत ए है तो एन ए औसत रहा था पहले, और उसमें से तरुण और अरुण हटा दिया गया, तो मैंने तरुण और अरुण का मतलब मान लिया कि एक्स है, ठीक है ना, और भाग किससे देंगे, एन माइनस टू से, क्योंकि दो लोग कम हो गए हैं, ठीक है। इसको अगर हम फर्दर सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आएगा एन ए माइनस एक्स बराबर N A, N A plus बारह एन, ठीक है, माइनस टू ए माइनस चौबीस, ठीक है। एन ए से एन ए कटेगा, एक्स बराबर क्या आएगा, टू ए प्लस चौबीस माइनस बारह एन, ठीक है। फिर कह रहा है कि अगर उसी एन लोगों में दो लोगों को शामिल कर लिया जाए तो अभी औसत कितना का निकालेंगे, एन प्लस टू, और औसत कितना हो जा रहा है, चार कम हो जा रहा है, तो ए माइनस चार हमने लिख लिया, ठीक है। पहले योग कितना था, एन लोग थे, ए औसत था, तो एन इंटू ए, ठीक है।
अभी कौन आ गया है, एक्स वर्ष वाला, अरुण और तरुण के बराबर रोहित और मोहित को ला दिया गया है, ठीक है। फिर से यहाँ से क्रॉस मल्टी मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा एन ए प्लस एक्स बराबर, देखते रहना, N A plus two A, ठीक है, minus four N minus eight, minus four N minus eight, तो ये एन ए से एन ए कट जाएगा, एक्स बराबर फिर से आएगा two A minus four N minus eight. ये भी एक्स की वैल्यू है, यहाँ भी एक्स की वैल्यू आई थी, दोनों को हम इक्वेट कर देंगे। तो दोनों को अगर हम इक्वेट करते हैं तो ये इक्वेट करने पे क्या आएगा, इस वाली लाइन और इस वाली लाइन को इक्वेट करते हैं तो टू ए प्लस चौबीस माइनस बारह एन, बारह एन बराबर टू ए माइनस चार एन माइनस आठ। टू ए से टू ए कट जाएगा, बारह एन उधर जाएगा तो आठ एन बचेगा, ठीक है ना। ये वाला आठ इधर आएगा तो हो जाएगा बत्तीस, यानी कि एन की वैल्यू कितनी हो गई चार, ठीक है। यहाँ से आप कटा सकते हैं एन की वैल्यू कितनी हो गई चार। कुछ नहीं किया गया, जैसे स्टेटमेंट दिया गया था वैसे हम पढ़ते पढ़ते कर लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, एक ट्रेन साठ किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है, एक सुरंग को पार करने में चौबीस सेकंड लेती है। यह एक आदमी को उसी दिशा में छः किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चल रहा है जो आदमी उसे पार करने में पंद्रह सेकंड लेती है। ट्रेन की लंबाई और सुरंग की लंबाई बतानी है, ठीक है ना। एक ट्रेन साठ किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है, ठीक है ना। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, मीटर पर सेकेंड को किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड में बदल लें, क्योंकि सब कुछ सेकेंड में दिया गया, आंसर भी मीटर और सेकेंड में है। तो ट्रेन की जो स्पीड होगी साठ को अगर हम मीटर पर सेकेंड में बदलेंगे तो पाँच बटे अठारह से गुणा करना होगा, ये कटेगा छः से दस बार में और छः से ये तीन बार में, यानी कि पचास बटे में तीन ट्रेन की स्पीड है, ठीक है ना। ट्रेन की स्पीड क्या है, पचास बटे तीन। आदमी की स्पीड कितनी होगी, ट्रेन की स्पीड कितनी है पचास बटे में तीन, और आदमी की स्पीड कितनी है छः किलोमीटर प्रति प्रति घंटा, ठीक है ना, यानी कि पाँच बटे तीन, ठीक है। इसी को हम लेकर के सॉल्व करते हैं, ठीक है। जब ट्रेन जो है सुरंग को पार कर रही होगी तो L one plus L two होगा, ठीक है ना। हम एल लिख लेते हैं, एल ट्रेन के लिए और एस लिख लेते हैं सुरंग, लेकिन कंफ्यूज हो जाओगे, L one plus L two आप कर लो, ठीक है, L one plus L two. Distance equal to होता है speed multiply by time. Speed है ट्रेन की पाँच, पचास बटे तीन और टाइम कितनी है चौबीस, आठ बार में कटेगा पचास वाट है दो सौ, यानी L one plus L two की वैल्यू कितनी आएगी दो सौ। एक आदमी जो है उसी डायरेक्शन में चल रहा है तो यहाँ पे स्पीड जो होती है घट जाती है, ठीक है, स्पीड घट जाती है। तो ट्रेन जो है आदमी को पार करेगी तो केवल ट्रेन की लंबाई ली जाएगी, तो L one distance equal to speed, speed कौन सी होगी रिलेटिव वाली, ठीक है ना, पचास बटे में तीन माइनस पाँच बटे में तीन, और टाइम कितना लग रहा है पंद्रह, पचास बटे में तीन पाँच बटे तीन करोगे तो ये पैंतालीस बटे पे तीन यानी कि पंद्रह आएगा, पंद्रह, ठीक है ठीक है, चलो तो ये आएगा आपका कटने के बाद पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस, कहीं ना कहीं गलती हुई है। अच्छा आठ पंजे चालीस, पाँच, ये ऊपर वाली लाइन में गलती हुई थी, आठ और पचास का गुणा करेंगे तो चार सौ आएगा, ठीक है ना, यहाँ पे चार सौ होगा, ठीक है। तो एल वन ट्रेन की लंबाई दो सौ पच्चीस ऑप्शन में दिख रहा है क्या, ये वाला, और दोनों ऑप्शन में बी और डी में, ठीक है। और तो एल टू की लंबाई यहाँ से इसमें से ये वाला इक्वेशन हटा लेंगे तो एल टू की लंबाई जो आएगी एक सौ पचहत्तर आएगी, एक सौ पचहत्तर मतलब ऑप्शन नंबर डी इसका सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, एक सिलेंडर की त्रिज्या और ऊंचाई, त्रिज्या जो है पचास परसेंट और ऊंचाई जो है पचहत्तर परसेंट बढ़ा दी जाती है, तो मूल आयतन को एक प्राप्त आयतन के प्रतिशत के रूप में व्यक्त करना है, ठीक है। इसको आप सॉल्व करो, आसान सा क्वेश्चन है, बस क्वेश्चन के स्टेटमेंट पे जाना, ठीक है ना। चलो चलो तो हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, एकदम आसानी से सॉल्व हो जाएगा ये। हमने मान लिया कि जो मूल आयतन है वो कितना है, सौ, हंड्रेड है, ठीक है ना। तो जो बाद में जो आयतन बदल गया है we dash, वो कितना हो रहा है, सौ का पहले डेढ़ सौ पचास परसेंट बढ़ाया गया त्रिज्या, तो डेढ़ सौ बटे में सौ होगा, ठीक है ना। तो पाई आर स्क्वायर एच होता है, एक बार और त्रिज्या होगी डेढ़ सौ बटे में सौ, ठीक है। एक बार ऊंचाई होगी बढ़ेगी एक सौ पचहत्तर बटे में सौ, तो फाइनली we dash की वैल्यू ये आएगी। आप कटा के देख लो, ये आएगा तीन बटे में दो, तीन बटे में दो, पच्चीस से कटाओगे सात बटे में चार, ठीक है ना। चार से कटेगा ये पच्चीस बार में, ठीक है, बाकी कोई कटेगा ही नहीं। तो ये we dash की वैल्यू आपकी आ जा रही है सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस तीन तिरसठ, पच्चीस गुणे तिरसठ बटे चार, इतना, ठीक है ना। तो कह रहा है कि मूल आयतन को प्राप्त आयतन के प्रतिशत के रूप में व्यक्त करना है। तो प्रतिशत हमारा क्या होगा, ध्यान से देखना, मूल आयतन को नीचे लिखना है प्राप्त आयतन का प्रतिशत, तो नीचे प्राप्त आयतन लिखना है हमें, ठीक है ना। पच्चीस गुणे तिरसठ और बटे में चार कहाँ जाएगा, यहाँ पे, ठीक है, गुणे सौ आएगा, ठीक है। पच्चीस से ये चार बार में कट जाएगा, ऊपर दिख रहा है सोलह सौ बटे में तिरसठ, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन भी एकदम पास में, तो कुछ नहीं करेंगे, कटाएंगे हम, ठीक है ना। सोलह सौ को तिरसठ से भाग देंगे, सोलह सौ को तिरसठ से भाग देंगे, दो बार भाग जाएगी, एक सौ छब्बीस होगा, चार होगा तीस, चौंतीस, तीन सौ चालीस। छः से छः बार भाग नहीं जाएगा, लगभग पाँच बार भाग जाएगा, और पाँच को देखते हुए मैंने पच्चीस को ऑप्शन हिट कर दिया, ठीक है ना। अगर तिरसठ है तो छः बार ले जाएंगे तो तीन सौ साठ से अधिक जाएगा, लेकिन पाँच बार तो भाग जाएगा, और पाँच बार देखते ही देखते मैंने इसको हिट कर दिया, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये बात समझना कि क्या हमें निकालना था, जो प्रतिशत हमें निकालना था वो किसका निकालना था। अगला क्वेश्चन, एक माल के लागत मूल्य में कितना प्रतिशत जोड़ देना चाहिए ताकि अंकित मूल्य पर दस प्रतिशत की छूट देने के बाद भी बीस प्रतिशत का लाभ हो, यानी कि मार्कअप हमें कितना अधिक करना है, ठीक है ना। तो चलो हमें देख लेते हैं। इस ये क्वेश्चन कल भी आया हुआ था, उसको मैंने बताया हुआ था कि एमपी बटे में सीपी का जो रिलेशन होता है हम ये करते हैं hundred plus profit upon hundred minus discount, ठीक है। चलो आगे कर लेते हैं। यहाँ पे भाई हमें एमपी निकालना है upon CP, hundred plus profit, profit कितने का हमें चाहिए बीस प्रतिशत, यानी कि एक सौ बीस हो जाएगा, और डिस्काउंट कितने का देना है दस, यानी कि नीचे नब्बे हो जाएगा, ठीक है ना। इसे आप अगर कटाओगे तो कितना होगा, तीन से चार बटे में तीन, यानी कि एक सही एक बटे में तीन, ये हमारा मूलधन होता है सीपी, ठीक है ना, प्रिंसिपल सॉरी सीपी, और ये एक बटे तीन इसको बढ़ाया जाना है, ठीक है ना। चार बटे तीन को प्रतिशत में भी बदलोगे तो एक सौ तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत आएगा। तो आप देख सकते हो कि कितना बढ़ाया गया है, तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत, ठीक है ना। अच्छा, इसमें कह रहे ये क्वेश्चन तो छोड़ो, सबसे बड़ी संख्या बतानी है जो बावन, पैंसठ और एक सौ तिरालीस को ठीक ठीक विभाजित कर सके, वो उसे बोलते हैं एच सी एफ, ठीक है ना, उसे क्या बोलते हैं H C F, H C F इसका तेरह आएगा। अगला क्वेश्चन, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसका आप लोग कमेंट करना, ठीक है ना। तीन क्रमागत संख्याओं का औसत पहली संख्या के एक तिहाई से पंद्रह ज्यादा है, सबसे बड़ी संख्या बताओ, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही अच्छा है। एक व्यापारी जो है पाँच सौ किलोग्राम माल खरीदने जाता हुआ कितना भी खरीदने जाए, ठीक है ना। बस ये देखना चाहिए कि खरीदने और बेचने का काम सही होना चाहिए। एक व्यापारी जो है 500 किलोग्राम माल खरीदने के लिए एक थोक विक्रेता के पास जाता है। थोक विक्रेता के पास एक तराजू है जो 1200 ग्राम दिखाता है, एक किलो के बदले 1200 ग्राम। यानी कि इस समय जो थर्ड पार्टी है, मैं देखना जो चोरी वाला क्वेश्चन पढ़ाया था, एक अन्य था, एक कौन था, दुकानदार। दुकानदार यहाँ पे कौन है, व्यापारी, ठीक है। मैं व्यापारी के बारे में बात करने वाला हूँ। कह रहा था कि वो 1200 ग्राम दिखाता है उसका तराजू, जो थर्ड पर्सन है उसका। तो जब व्यापारी गया इसके पास, इसके पास खरीदने, तो पैसा दिया होगा इसने 1200 ग्राम का, ठीक है, और खरीद के लाया होगा कितना, 1000 ग्राम, यानी कि छः रेशियो पाँच बन रहा है आपका यहाँ पे, ठीक है। अगला बात कह रहा है कि बाद में व्यापारी उसे लागत मूल्य से 25% बढ़ाकर बेचता है। भाई 25% का मतलब होता है एक बटे चार, यानी कि चार में एक बढ़ाकर बेचेगा, तो चार में एक बढ़ाकर बेचेगा व्यापारी, तो व्यापारी को लाभ होगा, और लाभ होगा तो बड़ी वाली वैल्यू उसके पास लिखी जाएगी, ठीक है। बस इतना ही है। और कह रहा है कि व्यापारी का शुद्ध लाभ बताना है, तो छः गुणे चार होगा चौबीस, पाँच गुणे पाँच होगा पच्चीस, ठीक है। ये इसको बोलते हैं सीपी, इसको बोलते हैं एसपी। एक का लाभ हो रहा है चौबीस पर, एक बटे चौबीस गुणे सौ आएगा आपका लाभ। तो अगर ये पच्चीस होता तो चार बार में कटता, तो चार से थोड़ा सा बड़ा आंसर आएगा, और आप ऑप्शन देख सकते हो चार से थोड़ा सा बड़ा आंसर एक ही है। अगला क्वेश्चन, एक समकोण प्रिज्म, कुछ नहीं है, प्रिज्म जिसकी पार्श्व पृष्ठ का क्षेत्रफल एक सौ तिरालीस है और परिधि मतलब नीचे का तेरह सेंटीमीटर है परिमाप, ठीक है, तो उसकी ऊंचाई ज्ञात करना है, ठीक है। एक ब-, मैंने इस फॉर्मूला लिखवाया हुआ है, पीडीएफ में भी मैंने दिया हुआ है कि जैसे, अ, प्रिज्म जो होता है उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं, अ, उसका जो सरफेस एरिया होता है उसका फॉर्मूला मैंने लिखवाया था, आधार का परिमाप, आधार का परिमाप गुणे ऊंचाई, ठीक है। आपका सरफेस एरिया एक सौ तिरालीस दिया हुआ है, परिमाप दिया हुआ है तेरह गुणे ऊंचाई, हाइट तेरह से कटाओगे ग्यारह बार में कट जाएगा, यानी कि हाइट जो होगी वो ग्यारह आ जाएगी। अगला क्वेश्चन, तीन सौ बारह रुपये को सौ छात्रों में बांटना है, ठीक है ना, और इस तरह बांटना है कि प्रत्येक लड़के को तीन दशमलव छः और प्रत्येक लड़की को दो दशमलव चार। आप इसको कई तरह से लगा सकते हो, एलिगेशन से भी लगा सकते हो, एक्स वाई मान के भी लगा सकते हो, ठीक है ना। तो हमने लड़के को माना कि टेन बी लड़के हैं, ठीक है, एक्स मान ले, ठीक है, लड़के कितने हैं टेन एक्स, लड़कियां कितनी है टेन वाई। दस इसलिए माना है कि दस का इसमें गुणा करेंगे तो डेसिमल हट जाएगा, बाकी और कोई बात नहीं, हम जैसे चाहें वैसे लगा सकते हैं। तो टोटल संख्या कितनी हो गई सौ। संख्या की बात पहले कर लें, हमने माना कि लड़के कितने हैं इतने हैं दस एक्स और लड़कियां कितनी हैं दस वाई, ठीक है। तो टोटल ये है, तो यहाँ से एक्स प्लस वाई की वैल्यू आपका दस आ रहा है, एक समीकरण बन रहा होगा, ठीक है। कह रहा है कि दस एक्स लड़के हैं और एक लड़के को तीन दशमलव छः दिया गया, तो टोटल पैसा कितना दिया गया होगा छत्तीस एक्स। एक लड़की को दो दशमलव चार, तो लड़कियां कितनी हैं दस वाई, तो चौबीस गुणे दस वाई यानी कि चौबीस वाई, और इस तरह से कुल पैसा कितना है तीन सौ बारह, ठीक है। इसको आप बारह से कटा सकते हो क्या, बारह से, बिल्कुल बारह से कटाओगे तो बारह तीन छत्तीस, दो वाई बराबर बारह दूना के चौबीस और बारह छः बहत्तर, तीन एक्स प्लस दो वाई बराबर छब्बीस, तो ये हमारा बन जाएगा दूसरा समीकरण, ठीक है। इसमें अगर हम दो का मल्टीप्लाई, एक मिनट, तीन का मल्टीप्लाई कर लें, तीन तीन, तो ये भी तीस हो जाएगा, ठीक है। अब दो में से, सॉरी, पहले में से दूसरा घटा लेते हैं तो देखना क्या आएगा, तीन एक्स से तीन एक्स घटेगा, ये तीन वाई में से दो वाई घटेगा तो वाई वाई बराबर चार, ठीक है। लेकिन लड़कियां कितनी है दस वाई, तो दस का गुणा इधर करेंगे, दस का गुणा इधर करेंगे तो चालीस हो जाएगा, यानी कि लड़कियों की संख्या कितनी होगी चालीस, ठीक है। I think आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक दूध वाला बीस प्रतिशत का लाभ कमाता है, अगर वह दूध की मूल मात्रा में दस प्रतिशत पानी मिलाता है तो उसके लाभ का प्रतिशत क्या होगा, ठीक है। इसको कुछ नहीं करना है, x plus y plus x y upon hundred वाले फॉर्मूले से लगा लेना है, ठीक है। तो इस तरह से बीस बारह का कितना है, बीस और दस का कितना आएगा बत्तीस आता है, ठीक है ना। बीस प्लस दस प्लस बीस गुणे दस बटे में सौ कर लोगे तो ये आ जाएगा, नेट चेंज वाला फॉर्मूला है। ये आपका आज का सबसे शानदार क्वेश्चन है, इसे आप लगाने की कोशिश करिए। ये वाला क्वेश्चन देखो बहुत ही शानदार है। कह रहा है कि हिमांशु को एक कूट संदेश प्राप्त हुआ, C H A N G T A N G S A N G, ठीक है ना। आप भी इसको सॉल्व करो, जिसके कूट अर्थ को समझकर उसे शब्द बनाना है, वो ए का सभी सही स्थिति जानता है, यानी कि ए को अरेंज नहीं करना है, ठीक है ना। यानी कि इसमें से ए को हमें काट देना था, ए को अरेंज नहीं करना है, ठीक है। ए की सभी सही स्थिति जानता है, यानी कि ए को अरेंज नहीं करना है। तो अरेंज करने के लिए कितने बच गए दस, ठीक है ना। ये टोटल तेरह है, तो तेरह में से हमें ए को तो अरेंज करना ही नहीं, ए को हटा देना है हमें, तो हमें दस को अरेंज करना है। दस को अरेंज कितने तरह से हम कर सकते हैं अरेंज, दस फैक्टोरियल, ठीक है। लेकिन तीन बार एन आ रहा है तो तीन फैक्टोरियल से डिवाइड होगा, तीन बार जी आ रहा है तो तीन फैक्टोरियल से डिवाइड होगा, ठीक है ना। ये टोटल इतने तरीके से अरेंज कर सकते हैं।
ठीक है, हमारी प्रायिकता क्या होती है, जो प्रायिकता निकालते हैं, जो पूछता है वो ऊपर, जो पूछे वो ऊपर, नीचे क्या लिखेंगे, टोटल, ठीक है ना, जो पूछता है वो ऊपर। भाई साहब हमारे पास पूछा क्या है कि वो कितने तरह से इस संदेश की व्याख्या समझ सकता है। भाई एक ही तरह से कोई भी एक संदेश होगा, अगर आपको एक कोडिंग दी जाए उसका एक ही आंसर आप निकाल सकते हो, वो एक ही तरह से समझ सकते हो। यानी कि जो पूछा है उसका आंसर वन है और टोटल प्रोबेबिलिटी कितना है, दस फैक्टोरियल अपॉन, जो अपॉन बटे वाला होगा वो ऊपर जाएगा, तीन फैक्टोरियल इंटू तीन फैक्टोरियल, ठीक है। ये इसमें इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है हमारा लास्ट में, पाँच मार्च 2012 को बुधवार है तो पाँच नवंबर 2014 को कौन सा दिन होगा? तो हम पाँच मार्च से पहले पाँच नवंबर 2012 पर आते हैं, उसके बाद दो साल बढ़ जाएँगे, ठीक है ना। पहले 2012 पर आया जाए, ठीक है ना, कि 2012 में और डे कितना होगा। भाई साहब मार्च में कितने दिन बचेंगे? मार्च 31 का होता है तो 26 दिन बचेंगे क्या? मार्च में 26, ठीक है। अप्रैल में कितने दिन होंगे? दो दिन अप्रैल, मई में तीन दिन, जून में दो दिन, जुलाई में तीन, अगस्त में तीन, सितंबर में दो, अक्टूबर में तीन, नवंबर में पाँच, ठीक है ना। तो इस तरह से देख लेते हैं और डेट टोटल कितने हो गए, यहाँ से यहाँ तक छब्बीस दो अट्ठाईस कट गया, ठीक है ना। अभी बाकी देखो तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह, बारह और सात उन्नीस, उन्नीस और दो इक्कीस, यानी कि इक्कीस का मतलब कितना शेष एक्स्ट्रा आ रहा है सात से भाग देने पे जीरो, कोई भी नहीं आया ना, यानी कि यहाँ से यहाँ तक कोई नहीं आया, मतलब पाँच नवंबर को भी क्या होगा, बुधवार होगा, ठीक है। दो साल आगे जाना है तो हर एक साल एक दिन एक्स्ट्रा बढ़ता है, ठीक है ना, एक दिन एक्स्ट्रा बढ़ता है, दो दिन एक्स्ट्रा बढ़ेगा, तो बुधवार में दो दिन जोड़ोगे तो गुरुवार और शुक्रवार, शुक्रवार इसका करेक्ट आंसर आएगा, ठीक है। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये लिखा हुआ है कुछ इस तरह से, एक बटे में एक गुणे दो प्लस एक बटे में दो गुणे तीन प्लस डॉट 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 एक बटे में उनचास गुणे पचास, ठीक है। हम इसको क्या लिख सकते हैं, एक बटे में एक माइनस एक बटे में दो, ठीक है, प्लस इसको लिख सकते हैं एक बटे में दो माइनस एक बटे में तीन डॉट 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 एक बटे में उनचास माइनस एक बटे में पचास। ऐसे हम इसको ब्रेक कर सकते हैं। ये सीरीज होती है इस तरह की। देखना ये दूसरे, देखो ये पहला वाला हमारा नंबर था ना, तो इसका जो सेकेंड पार्ट है फर्स्ट पार्ट से, सेकेंड पार्ट फर्स्ट पार्ट से, यहाँ पे जो सेकेंड पार्ट आएगा फर्स्ट पार्ट से बचेगा, पहला वाला और लास्ट वाला बचेगा, ये आ जाएगा उनचास बटे में पचास, उनचास बटे पचास।
ठीक है ना, कुछ नहीं करना है, आप इसको सॉल्व करना है उनचास बटे पचास को, तो धीरे से आप इसको आराम से डबल कर लो, ये हो जाएगा अंठानवे, अंठानवे बटे सौ यानी कि जीरो दशमलव नौ आठ, भाग देने को हो जाए भाई साहब। ठीक है, इतने आराम से मजे से क्वेश्चन आ गया। आई थिंक आपको ये सेशन मजा आया होगा। अगले दिन अगले शिफ्ट जो है थर्ड है उसकी वीडियो लेकर आएंगे, उसमें भी शानदार क्वेश्चन होंगे। आई थिंक आप लोग रोज़ रोज़ नए नए क्वेश्चन सीखते होंगे, ठीक है ना। तो हमारे साथ इसी तरह लगातार बने रहिए। Thank you.